हेलो फ्रेंड्स, मैं मंजू स्वागत करती हूँ आपका Apna Food Taste में।
आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ soya chunks की रेसिपी, जो कि खाने में है बहुत ही हेल्दी और जिसके आगे आपको नॉनवेज भी फीका लगेगा। इसके लिए मेरी वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। के लिए मैंने soya chunks लिए हैं 125 ग्राम। यहाँ पे मैंने छोटे वाले soya chunks का इस्तेमाल करा है, आप चाहे तो बड़े वाले सोयाबीन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसमें डाल देंगे गर्म पानी इन्हें सॉफ्ट करने के लिए। गर्म पानी डालने के बाद चम्मच से थोड़ा इन्हें इस तरह से प्रेस कर लेंगे और पाँच से सात मिनट के लिए रख देंगे सॉफ्ट होने के लिए। और पाँच से सात मिनट बाद ये देखिए सॉफ्ट हो चुके हैं और मैं इन्हें एक बाउल में निकालूंगी। इसका जो पानी है उसे हाथों से अच्छे से निचोड़ के हम बाउल में डाल लेंगे। सोयाबीन पानी में डालते ही बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाते हैं और ये हेल्थ के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद रहते हैं। ये देखिए मैंने सभी को एक बाउल में निकाल लिया है और अब गैस पे कढ़ाई चढ़ा दी है और इसमें तेल डालेंगे दो से तीन चम्मच। यहाँ पे मैंने सरसों के तेल का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो कोई से भी कुकिंग Oil का इस्तेमाल कर सकते हैं। सरसों के तेल डालने से सोयाबीन कढ़ाई पे चिपकते नहीं हैं। सोयाबीन को तब तक पकाना है जब तक ये हल्के से गोल्डन ना हो जाए। सोयाबीन को ज़्यादा तेल में फ्राई मत कीजिएगा, नहीं तो ये सॉफ्ट नहीं रहेंगे। हमें इन्हें मीडियम टू लो फ्लेम पे ही पकाना है और करछी को चलाते रहेंगे ताकि जो सोयाबीन है वो कढ़ाई पे ना चिपके। सोयाबीन हमारे कुक हो चुके हैं और इससे ज़्यादा हमें इसे कुक नहीं करना है। आप देख सकते हैं कि इसमें हल्की सी गोल्डन परत चढ़ चुकी है और इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अगर आप सोयाबीन के साथ आलू बनाना चाहते हैं तो आप आलू को भी फ्राई कर सकते हैं। और ये देखिए मैंने इन्हें फ्राई करके बाउल में निकाल लिया है और इसे ठंडा करने के बाद इसमें मैं डालूंगी आधा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट, आधी चम्मच नमक, एक चौथाई हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच Garam masala और साथ में डालूंगी एक चम्मच Kasuri methi. साथ में डालूंगी एक बाउल दही जो कि मैंने चम्मच से फेंट लिया था। यहाँ पे आप कम खट्टी दही का ही इस्तेमाल करें। अगर दही खट्टी होगी तो हमारी जो सब्जी है वो भी खट्टी हो जाएगी। और इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सभी मसालों को पहले से मिक्स करने से जो सब्जी का स्वाद है वो बहुत ही अच्छा हो जाता है। और इसे 10 से 15 मिनट के लिए रख देंगे। और उसी कढ़ाई में मैंने तेल डाला है दो चम्मच। तेल गरम होते ही इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, दो तेज़पत्ते, दो काली मिर्च और एक लौंग। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ प्याज जो कि मैंने बारीक चॉप किया हुआ है। प्याज को हम अच्छे से कुक करेंगे जब तक कि ये गोल्डन ना हो जाए। प्याज को हमें मीडियम फ्लेम पे ही भुनना है, गैस ज़्यादा हाई ना करें। और जब प्याज 70% पक जाए तो इसमें मैं डालूंगी एक चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट और इसे प्याज के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पका लेंगे हम मीडियम फ्लेम पे।
लहसुन और अदरक का पेस्ट तभी डालें जब प्याज सेवेंटी परसेंट कुक हो जाए, नहीं तो जो लहसुन प्याज का पेस्ट है वो जल सकता है। और अब मैंने यहाँ पे डाला है एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए। इसे प्याज और तेल के साथ अच्छे से पका लेंगे। और अब मैंने यहाँ पे डाला है एक हरी मिर्च चॉप की हुई और दो मीडियम साइज़ टमाटर जिसकी मैंने प्योरी बना ली है। और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे प्याज के साथ। और जब ये प्याज के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें मैं डालूंगी नमक स्वाद अनुसार। नमक पहले भी डाला हुआ है सोयाबीन के साथ, तो इसलिए मैंने यहाँ पे कम नमक का ही इस्तेमाल करा है। और इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक कि तेल सेपरेट ना हो जाए मसालों से। और ये देखिए मसालों से तेल सेपरेट हो चुका है। और अब मैं इसमें डालूंगी मिक्स किए हुए सोयाबीन। सोयाबीन को कढ़ाई में डाल देंगे और इसे पाँच से सात मिनट के लिए भून लेंगे मीडियम फ्लेम पे। सोयाबीन को इस तरीके से भूनने से जो स्वाद है वो बहुत ही लाजवाब होता है, जिसका स्वाद आप हमेशा ही याद रखेंगे। और अब मैंने यहाँ पे पाँच से सात मिनट के लिए इसे भून लिया है। और अब मैं डालूँगी यहाँ पे एक बाउल पानी। इसके लिए मैंने जिसमें सोयाबीन का मिक्सचर तैयार किया था उसी में ही मैंने पानी डाल के सोयाबीन में पानी डाल दिया है ग्रेवी के लिए। और इसे पाँच से सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे हम पका लेंगे। दो से तीन मिनट के लिए सोयाबीन की सब्ज़ी को मैं खुले में पका लूँगी। और जब सब्ज़ी में इस तरीके से बबल्स आने लगे तो इसमें हम करछी चला लेंगे। और यहाँ पे मैंने गैस को हाई कर दिया है ताकि जो ग्रेवी है वो थोड़ी थिक हो जाए। और ये देखिए हमारी सब्ज़ी बन के तैयार है। यहाँ पे मैंने गैस को कर दिया है मीडियम। और जो ये तेज पत्ते हैं इन्हें मैं निकाल लूँगी और गैस कर दूँगी ऑफ। और जब सब्ज़ी थोड़ी सी ठंडी हो जाए तो इसे करेंगे सर्व। ठंडा होने से जो कलर है सब्ज़ी का वो चेंज हो जाता है। आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये सबको बहुत पसंद आने वाली है। और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, फिर मिलेंगे हम एक नई रेसिपी के साथ।